इस वीडियो में Redmi Note 10 Pro अगर मोबाइल आपका गर्म हो रहा है, जैसे आपको इंटरनेट चलाते हैं या वीडियो देखते हैं या इंटरनेट को ऑन किए रहते हैं या चार्जिंग लगाते हैं तो आपका मोबाइल बहुत ही गर्म हो रहा है। तो इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी मिलेगी। आप किसी भी फ़ोन का हीटिंग प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं इस वीडियो देखने के बाद। तो वीडियो में अंत तक बने रहना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लें, क्योंकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो आपको सबसे पहले इस चैनल पर देखने के लिए मिलती रहती है। दोस्तों, सबसे पहले अपने नोटिफिकेशन बार को ओपन करना है इस तरीके से। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जैसा कि हमारा इंटरनेट ऑन है, इसे बंद करेंगे, वाईफाई ऑन है, इसे बंद करेंगे और ये ब्लूटूथ को भी बंद कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर जो आपका हॉटस्पॉट होता है इसे बंद कर देना है। अगर आप अपना हॉटस्पॉट को ऑन करते हैं, उसके बाद अगर आप किसी को हॉटस्पॉट दिए हैं, चला रहा है, अगर आपका इंटरनेट वीक है तो आपका मोबाइल ज़्यादा ही गर्म होगा। अगर आप अपने डाटा को ऑन किए हैं, आपका इंटरनेट स्लो है, जैसे जो नेटवर्क कवरेज होता है कम पकड़ रहा है, तो वहाँ पर भी आपका मोबाइल गर्म हो सकता है। इस तरीके से आप लोग और यहाँ से स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर क्लीन का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर जो आपका फ़ोन है, यहाँ से आप लोगों को क्लीन कर लेना है। जो आपका कचरा होता है या कोई भी कैच फाइल होती है, यहाँ से आप लोग यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। इस तरीके से स्कैन करना है। स्कैन करने के बाद यहाँ से बैक करना है। बैक करने के बाद यहाँ पर आप लोग को बैटरी का ऑप्शन दिख जाएगा, इस पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर आप लोगों को यहाँ पर दिख जाएगा optimise battery use in one scenario, इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर ऐड वन मिनट, यहाँ से आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर एक मिनट बैटरी आपकी बढ़ चुकी है। और यहाँ से बैक करेंगे, यहाँ पर बैटरी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जो मैंने डिवाइस को चार्ज किया है वह यहाँ पर लिखा हुआ वन टाइम, मतलब एक बार चार्ज किया है। और यहाँ पर जो मेरा टेम्परेचर है नॉर्मल है, क्योंकि अभी मेरा जो टेम्परेचर है, अभी मैंने कोई भी हॉट स्पॉट, मेरा इंटरनेट वीक नहीं था, इसलिए यहाँ पर अभी नॉर्मल लिख के आया हुआ है। अगर आपका मोबाइल गर्म ज़्यादा हो जाता है तो आपका जो इंटरनेट होता है, हॉटस्पॉट होता है, ब्लूटूथ होता है, ये सब आपका नोटिफिकेशन शो हो जाता है नीचे, वहाँ से आपको बंद करने के लिए बोला जाता है, तो वहाँ से आप लोग कर सकते हैं। यहाँ से आप लोग को बैक कर देना है। ये टेम्परेचर भी आप लोग यहाँ से ध्यान दीजिएगा। और यहाँ पर जो आपका डिस्प्ले होता है ये भी गर्म हो जाता है, जो बैक पैनल होता है वो भी गर्म हो जाता है। अगर आप मोबाइल को चार्ज करते हैं तो आपका फ़ोन गर्म होता है और चार्जिंग भी स्लो हो रहा है। अगर आपका Redmi Note 10 Pro है, अगर आपका चार्जिंग स्लो हो रहा है, कोई भी फ़ोन हो, तो ये आई बटन पे लिंक मिल जाएगा, यहाँ से क्लिक करके आप लोग देख सकते हैं। वहाँ पर मैंने बताया है कि अगर आपका फ़ोन स्लो चार्ज हो रहा है आपको क्या चेंज करना पड़ता है क्या नहीं। और यहाँ पर आप लोगों को बूस्ट स्पीड पर क्लिक कर देना है, जो आपके एप्लीकेशन बैकग्राउंड में रन करती हैं इसे आप लोगों को यहाँ से क्लोज कर देना है। जैसे कि मैं यहाँ पर बूस्ट स्पीड पर क्लिक करता हूँ, यहाँ से जो मेरा बैकग्राउंड में रन कर रहा, बैक करने के बाद यहाँ पर ऑप्टिमाइज का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ से जो आपका सिस्टम सिक्योरिटी है, कैच फाइल है और यहाँ पर जो सिक्योरिटी है, ये सब सारा क्लीन करके आपको यहाँ पर शो हो जाएगा। जैसा कि अभी थोड़ा सा टाइम लेगा।
जैसे ये कंप्लीट हो चुका है, यहाँ से अट्ठानवे प्रतिशत पे यहाँ पर आ चुका है। यहाँ से बैक करेंगे। बैक करने के बाद यहाँ पर लिखा हुआ डीप क्लीन, इसे भी आप लोगों को यहाँ से क्लीन कर देना है, क्योंकि ज़्यादा अगर आपका फ़ोन भरा रहता है, अगर आप इंटरनेट को चलाते हैं, जितनी फ़ाइल आपके फ़ोन में ऐड होती है उससे भी आपका फ़ोन ज़्यादा हीट होता है और मेमोरी भी फुल हो जाती है, इससे आपका मोबाइल भी हैंग होता है। और यहाँ से बैक करेंगे। बैक करने के बाद यहाँ से आप लोगों को अपने सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ से स्क्रॉल डाउन करना है। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को दिख जाएगा थीम। यहाँ पर जो आपका थीम है ये भी आप लोग यहाँ पर कोई भी थीम अलग से डाउनलोड ना करें तो भी आपका मोबाइल हैंग होता है। जैसा कि यहाँ पर थीम देख सकते हैं, बहुत सारी थीम यहाँ पर आती हैं। जैसा कि इंटरनेट को ऑन करते हैं यहाँ पर दिखाते हैं, जैसा कि ये थीम हो गई, यहाँ पर देख सकते हैं। अगर इस थीम को आप डाउनलोड करते हैं तो ये भी आपके बैटरी कंज्यूम करती है, उसके बाद आपका मोबाइल भी हीटिंग प्रॉब्लम होता है। इसलिए यहाँ पर ज़्यादा कुछ छेड़छाड़ ना करें, केवल आप लोग यहाँ पर जो फ़ोन में दिया हुआ है इसी को यूज करें। जैसा कि मेरा मैं कौन सा यूज कर रहा हूँ यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, डाउनलोड किया है पर इसे यूज नहीं करता। यहाँ पर मैंने फ़ोन का ही सिलेक्ट किया है जो कि क्लासिक पर सिलेक्ट है। यहाँ से बैक करेंगे। बैक करने के बाद आपको टेम्परेचर वहीं से चेक करना है जहाँ से मैंने बताया। सिक्योरिटी पर आना है और यहाँ पर बैटरी वाले ऑप्शन पर आना है। यहाँ से आप चेक कर सकते हैं आपका नॉर्मल है या ज़्यादा वार्म है, मतलब यहीं से आप लोग सारा कुछ प्रोसेस दे सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।